बहिया इन ट्रॉफिस के कितने पैसे मिलेंगे अरे वाह इतने सारी ट्रॉफिस बहिया ये सारी ट्रॉफिस आपकी है क्या हाँ तो बहिया आप इन ट्रॉफिस को बेच क्यों रहे हो आपको क्या बता हूं बहिया मैंने पूरी जिन्दिके लगा दी इन ट्रॉफिस को इतने क पड़ रहा है तो यह सब बाते छोड़ तो यह बता इनके कितने रुपे मिलेंगे भाइया मैं इन सारी ट्रॉफिस के आपको 200 रुपे दे दूँगा नहीं भाइया कैसी बात कर रहे हो इन ट्रॉफिस के आपको 24000 पर कौन देगा मैं तो आपको जानता हूं इसलिए आपको 200 रुपे दे रहा हूं वरना इसकी कीमत पचास रुपे भी नहीं है चल भाई कोई नहीं तू 200 दे है हेलो भीया 200 रुपे है चली भीया मैं चलता हूं मेरी जिंदगी भर की कमाई वीट टोफी की कीमत सिर्फ 200 पर है वारे जिंदगी क्या रूप दिखा जिए तो हुआ है हुआ है हुआ है अरे यह ट्रोफी तो मेडल नहीं के गजए इनको तुम्हें बेच के आगे था सप्सक्राइब शाक्षी शाक्षी हंजी बोलिये शाक्षी यह सब क्या है इनको तुम्हें बेच के आगे तो यह यहां पर कैसे आगए मुझे पता है कि आपने यह सारी ट्रोफी जना कबाडी को बेचती थे लेकिन मैंने उस कबाडी से सारी ट्रोफी खरीद लेकिन क्यों शाक्षी क्योंकि मैं जानती थी प्रेंस की आपने यह ट्रोफी जीतने के लिए कितनी जादा मेहनत करी हैं लेकिन अब इन सब को क्या फाइदा है मैं जानती हूं कि अब इन सब चीजों का कोई मैं तब भी आपके साथ थी, जब आप एक बहुत बड़े एथिलिस्ट वा करते थे और आज भी मैं आपके साथ हूँ मैंने आपके आखों में वो जुनून, वो पैशन देखा है, जो आपके गेम के प्रती है मैंने चाहती कि आप घर की ताल रूटी को चलाने के लिए यू अपनी ये ट्रॉफिस ऐसे कबाडी में 200 रुपे में बेचते लेकिन साक्षी एक बात बताओ, मैंने पूरी जिंदगी कहवा दी इन ट्रॉफिस को जीतने के लिए लेकिन मेरे पास एक नोखरी नहीं है, तो इन ट्रॉफिस को क्या फाइदा? मैं जानती हूँ कि ये वक्त हमारे लिए सच में बहुत कठिन है लेकिन आप क्योट एंशन ले रहे हैं, मैं हूँ न आपके साथ और हमेशा रहूंगी, क्या हो गया, मैं जॉब कर लूँगी, है न और मुझे सच में कुछ नहीं चाहिए आपके साथ के अलावा, अगर आपका साथ है ना मेरे पास, तो मैं अच्छी तरीकी से जंदीगी गुजार सकती हूँ मैं जानती हूँ कि आप बहुत महनती हैं, और एक ना एक दिन आप अपनी लाइफ में जरूर सक्सेस होंगे, एवन हम दोनों साथ में सक्सेस हो जाएंगे एक दिन, बट ये ट्रोफी बेचने से कोई फायदा थोड़ी ना है, दो सो और रपे के लिए ट्रोफी बेचने का कोई मतलब नहीं बनता, अगर ये ट्रोफी आपके पास रहेंगी, तो एटलीस्ट आपके पास होसला तो रहेगा, एक बात बात बदाँ साक्षी, जब ये ट्रोफी में बेच का था था ना, तो मैं बहुत धुक्य हो गया था, लेकिन जब मैंने यहाँ पर देखा, तो मैं जान में जान आ गए, थैंक्यू बहुत साक्षी, अरे नहीं नहीं, थैंक्यू कि कोई ज़रत नहीं है, ये सब तो बस मैंने आपको अच्छा फील कराने के लिए करा, बट आगे से आप मुझसे प्रॉमिस करिए, कि आप कभी भी अपना होसला नहीं गवाएंगे, वह तो मैं जिन्दगी में बहुत अच्छा करूँ और हम दोनों मिल के सक्सेस्पूल बनेंगे